तो ये नाम पढ़ लीजिएगा, Vijay convent senior secondary school Jirapur. ये जो स्कूल है ये प्राइवेट स्कूल है। पहले ये स्कूल एमपी बोर्ड हुआ करता था, लेकिन अब सीबीएसई की इसे मान्यता मिल गई है और ये स्कूल 20 बच्चों के भविष्य से खिलवाड़ कर रहा है। हम अंदर चलेंगे, यहाँ के प्राचार्य से बात करेंगे, डायरेक्टर से बात करने की कोशिश करेंगे कि ये जो खिलवाड़ कर रहे हैं ये किस बेसिस पे कर रहे हैं। सर, हमारे पास पूरे सबूत है। जिन बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है उन बच्चों के पेरेंट्स हमारे साथ हैं। चलिए नीरज, अंदर चलते हैं, एंट्री मारते हैं और पूछा जाएगा यहाँ के प्राचार्य से कि आखिरकार ये जो बच्चों के साथ जो भविष्य का जो खिलवाड़ किया जा रहा है, ये भाई साहब डॉक्यूमेंट लेकर के खड़े हैं। ये देखिए डॉक्यूमेंट है, सरकारी पोर्टल पर इन लोगों का रजिस्ट्रेशन है और जो एडमिशन होना है इन बच्चों का वो एडमिशन नहीं लिया जा रहा है। किस बेसिस पे नहीं लिया जा रहा है, क्यों नहीं लिया जा रहा है, ये तमाम सारे सवाल जो है यहाँ के जो इन बच्चों के जो पेरेंट्स हैं उनके मन में है और हमारे मन में भी है। चलिए हम सीधे स्कूल मैनेजमेंट से बात करने की कोशिश करते हैं। यहाँ के प्राचार्य कौन है? प्राचार्य मैम को बुलाइए, उनसे थोड़ा सवाल जवाब हो जाए। हाँ भाई साहब, समस्या क्या है थोड़ी डिटेल में समझाइएगा।
सर पोर्टल पर नाम आया है हमारे बच्चे का, जो है एडमिशन नहीं तो नहीं दे रहे हैं।
कितने बच्चे हैं?
कम लगभग लगभग बीस बच्चे हैं।
बीसों का एडमिशन नहीं दे रहे?
नहीं दे रहे सर।
कुछ कारण बताया इन लोगों ने?
इनने बोला कि कोर्ट का आदेश है, हमने बी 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 तो आर सी को इनको सौंप दिया।
बीआरसी को सौंपा आपने?
हाँ।
तो कोर्ट का जो आदेश है भाई साहब, वो कोर्ट का आदेश दिखाया मैम ने?
नहीं नहीं तो बताया।
अभी तक नहीं दिखाया है। ठीक है, कोर्ट का आदेश नहीं दिखाया है। हम कोर्ट का आदेश जानेंगे क्या आदेश है। हाई कोर्ट का मैम बोल रही है तो हम, मैम है ना यहाँ की प्रिंसिपल? अच्छा, क्या? अच्छा, प्रेयर कर रहे हैं, ठीक है, प्रेयर कर लेने तो भैया उनको। एक बार स्कूल की तस्वीर अपन दिखा देते हैं। ये बढ़िया स्कूल बना हुआ है, स्कूल में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये जो भविष्य के साथ जो खिलवाड़ किया जा रहा है वो गलत है। ये पेरेंट्स तमाम दिखा दीजिए, ये लोग कागज़ लेकर के हमें 10-15 दिन के बुला रहे हैं और आज आखिरी तारीख है। अब वो आखिरी तारीख है तो अभी पूछते हैं यहाँ के स्कूल मैनेजमेंट से, पूछे तो सही भाई कि क्या कारण है, क्या वजह है कि इन बच्चों का एडमिशन नहीं लिया जा रहा है। एक वजह ज़रूर पूछेंगे, अगर सही जवाब मिला तो ठीक है, नहीं मिला तो फिर कार्रवाई होनी चाहिए प्रशासन पर भी। माना जा रहा है कि भाई साहब सीबीएसई की मान्यता लेने के लिए इन लोगों ने इन 20 बच्चों के साथ खिलवाड़ किया है, इनके भविष्य के साथ खिलवाड़ किया है। एडमिशन नहीं लिया जा रहा है, सरकारी पोर्टल पर इन बच्चों के नाम है और जब आप सरकारी पोर्टल पर देखेंगे ना तो सबसे पहले टॉप में विजय कॉन्वेंट स्कूल का नाम दिखाएगा। जीरापुर का स्कूल है भाई साहब। शिक्षा को व्यापार बना के रखा है इस स्कूल ने। देखा जाएगा क्या वजह है क्या नहीं है, तमाम सारी चीज़ें हैं।
सवाल पूछे जाएंगे। अभी प्रेयर चल रही है अंदर, उनको प्रेयर कर लिए कर लेने देते हैं, उसके बाद मैम से मिलेंगे, यहाँ स्कूल प्रशासन, स्कूल के प्रबंधन से मिलेंगे और सवाल पूछेंगे कि ऐसा क्यों किया जा रहा है। थोड़ी देर के लिए कैमरा बंद कर दीजिए। तो भाई साहब आधे घंटे तक इंतज़ार किया और जानने की कोशिश की कि प्रिंसिपल मिल जाए या यहाँ के डायरेक्टर मिल जाए, यहाँ का स्कूल प्रबंधन मिल जाए, लेकिन प्रिंसिपल मैडम के पास जब यहाँ के वॉचमैन को हमने भेजा तो वॉचमैन बोलता है कि प्रिंसिपल मैडम की तबीयत ख़राब हो गई है। तो हमने बोला कि यहाँ स्कूल प्रबंधन में कौन है, तो बोलते हैं फादर जी हैं, लेकिन फादर जी पूजा में व्यस्त हैं और दो चार बार घंटी हम बजा चुके हैं, अभी तक फादर जी भी नहीं आए हैं, ना प्रिंसिपल मैम बयान देने को तैयार है। और अधिकारी से हमने जब बातचीत की तो अधिकारी ने साहब क्या बोला कि स्कूल प्रबंधन की गलती है, हमने राजगढ़ डॉक्यूमेंट पहुंचा दिए हैं और इन 20 बच्चों के साथ हम खड़े हैं, इन 20 बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ नहीं होने देंगे। अब ये जीरापुर का विजया कॉन्वेंट स्कूल है। ये स्कूल में जो भी बच्चे पढ़ते हैं, जिस भी पेरेंट्स के बच्चे पढ़ते हैं, टाइम से निकाल लेना, क्योंकि ये स्कूल झूठ बोलता है। टाइम से निकाल लेना, ये स्कूल झूठ बोलता है, टीचर झूठ बोलता है, तो ये झूठ बोलने वाले टीचर जो हैं ये अपने बच्चों को क्या सच बोलना सिखाएंगे सर? आप खुद ही इस आप खुद ही इस चीज़ को सोचिएगा, गहराई से सोचिएगा। अगर वो 20 बच्चों में से एक बच्चा आपका होता तो आप क्या करते सर? ये तमाम सारी चीज़ें हैं। अब हम बातचीत कर बातचीत करने की हमने कोशिश भी की, प्रिंसिपल मैडम को बुलाया, नहीं आए, फादर जी को बुलाया, नहीं आए। क्या ही कर सकते हैं? बातचीत करेंगे किस मुंह से? सौ प्रतिशत गलती इन लोगों की है, किस मुंह से बातचीत करेंगे? हम संडे के दिन आए इसलिए आए, जानबूझकर आए कि बच्चों के सामने हल्ला करना, चिल्लाना गलत इंप्रेशन पड़ता है, बच्चों को भी मानसिक दबाव आता है कि हमारे स्कूल में क्या हो रहा है। इसलिए हमने सोचा कि इन लोगों से अलग तरीके से बातचीत की जाए। हमारे पास पूरी रिकॉर्डिंग है जो अधिकारी से हमने बात की है। अधिकारी साहब बोल रहे हैं कि स्कूल प्रबंधन की गलती है। इन लोगों ने क्या किया कि मान्यता प्राप्त, पहले ये एमपी बोर्ड था, सीबीएसई की मान्यता मिल जाए इसलिए इन्होंने 20 सीट का घोटाला किया है। लेकिन ऐसा थोड़ी चलेगा सर, 20 बच्चों के भविष्य का सवाल है और आ, हम लोग हाथ पे हाथ धरे बैठे रहेंगे। और अगर आप सच्चे हैं तो कैमरे के सामने आकर बातचीत कीजिए ना। जीरापुर के लोग देख रहे हैं, जो भी बच्चा इस स्कूल में पढ़ता है मत पढ़ाइए, मैं क्लियर कट कह रहा हूँ। आपका बच्चा झूठ बोलना सीखेगा, आपका बच्चा किसी मीडिया वाले के सामने बोलने से डरेगा क्योंकि उसको सिखाया ही नहीं जाता है। झूठ बोलना सिखाया जाता है बच्चे को यहाँ पर, और 20 बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं ये लोग। ताज्जुब की बात है कि कोई नेता, कोई मंत्री जीरापुर में रहते हैं यहाँ पर, कोई मंत्री उन बच्चों के सपोर्ट में नहीं आया, कोई नेता उन सपो, उन बच्चों के सपोर्ट में नहीं आया। क्यों नहीं आया सर? क्योंकि आपका बच्चा नहीं था उसमें।
सर रूह कांप जाती है। मैं बोल रहा हूँ कि कलेक्टर महोदय, आपके अधिकारी बोल रहे हैं स्कूल प्रबंधन की गलती है, तो हम आपसे गुहार लगा रहे हैं, हम आपसे निवेदन कर रहे हैं कलेक्टर महोदय कि उन 20 बच्चों के बिहाफ में इस स्कूल का निरीक्षण कीजिए, या तो उन बच्चों को एडमिशन दिलवाइए, और अगर एडमिशन उन बच्चों को नहीं मिला तो इस स्कूल की मान्यता रद्द कीजिए। ये पेरेंट्स खड़े हैं, इनके पास मैसेज आया है कि आपने एडमिशन नहीं करवाया इसलिए आपका रद्द किया जा रहा है एडमिशन। ये एडमिशन के लिए खड़े हैं, लेकिन कि, कितने महीनों से खड़े हैं भाई साहब, कितने दिन हो गए हैं आपको?
आठ दिन हो गए।
आठ दिन से भटक रहे हैं, स्कूल प्रबंधन ने एडमिशन नहीं लिया।
नहीं लिया, मना कर दिया उन्होंने कि हमारे यहाँ पे नहीं है।
अच्छा, मना कर दिया भाई साहब। आपका नाम क्या है?
केशव भाव सर।
आपके भी बच्चे का एडमिशन है?
हाँ जी सर।
ये केशव जी हैं, आठ दिन से भटक रहे हैं बच्चे, आज आखिरी तारीख है।
बहुत परेशान हो रहे हैं सर। इधर आ वो ये बोलते हैं वहाँ जाओ वहाँ जाओ, बीआरसी में जाओ, बीआरसी वाले बोलते हैं कि हमने आगे कागज़ पहुँचा दिया, वह आगे से कार्रवाई होगी, कलेक्टर महोदय साहब करेंगे।
बस इधर से उधर घुमाते रहिए, बच्चों का एडमिशन रद्द हुआ तो हुआ। अभी प्रिंसिपल मैडम को बुखार चढ़ गया है, फादर जी पूजा कर रहे हैं। ये देखिए मैसेज भी है, मैसेज भी दिखाएंगे भैया, कैम, कैमरा इधर कर लो नीरज। ये मैसेज आया है, पढ़ के सुना देता हूँ। आरटीए ऑनलाइन नोट कौन सा है भैया मैसेज इसमें? ये देखिए, एडमिशन निरस्त हो जाएगा बच्चे का। और क्यों होगा? क्योंकि इन्होंने बच्चे का एडमिशन नहीं करवाया, और ये लोग बोल रहे हैं कि साहब आठ दिन हो गए हमको, आठ दिन हो गए इन लोगों को। सर जीरापुर का मामला है ये, बहुत बड़ी सिटी है जीरापुर, बीस बच्चों के भविष्य का सवाल है। कहाँ गए नेता? इन लोगों के हक में आवाज़ उठाइए सर। बीस परिवार आपको वोट देंगे, आपके वोटर हैं ये लोग। राजनीति करना नहीं चाहते इस मामले पर, ना होनी चाहिए, लेकिन अगर स्कूल प्रबंधन सही है तो कैमरे पे जवाब देने में क्यों डर रहा है? दुख होता है सर, इस तरह के प्राइवेट स्कूल जो है ना, अगर खिलवाड़ करते हैं ना बच्चों के साथ, तो मन करता है कि सब कुछ पलट दे, लेकिन क्या करें, ना अधिकारी बोलते हैं ना नेता बोलते हैं। अभी एक अधिकारी ने बोला है फोन लगा के कि भाई साहब हम बच्चों के साथ में खड़े हैं। भाई साहब आप आज आखिरी तारीख थी, बच्चों का एडमिशन तो हो गया इनका, गया है वो बीस बच्चों का भविष्य तो गया, अब क्या करेंगे? विजया कॉन्वेंट स्कूल है सर ये जीरापुर का। चीख चीख के हालत ख़राब हो जाती है, लेकिन लोग नहीं सुधरते हैं। मैं बोल रहा हूँ कि ये ये स्कूल जो है ना, ये स्कूल प्रबंधन झूठ बोलता है तो आपका भविष्य क्या बनाएगा वो? वो टीचर क्या भविष्य बनाएंगे आपके बच्चों का? मत करवाइए सर, पछताएंगे आप। लिख के रख लीजिए, मैं नोट लिख के दे देता हूँ, जितने बच्चे इस स्कूल में पढ़ते हैं उनका उज्जवल भविष्य हो नहीं सकता। इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि स्कूल प्रबंधन झूठा है, तो वो सच बोलना बच्चों को कैसे सिखाएगा?
और उन 20 बच्चों में से आपका बच्चा होता तो क्या करते आप? ये तमाम सारी चीज़ें हैं सर। हम ऐसा नहीं है हमने आधे घंटे तक वेट किया भाई साहब कि कोई प्रिंसिपल आ जाए हमें जवाब दे दे। फादर जी पूजा कर रहे हैं अंदर, उनकी पूजा जरूरी है, लेकिन 20 बच्चों का भविष्य जरूरी नहीं है उनके लिए। गजब है। और मैडम बीमार हो गई है, कल यहाँ पर स्पीच दे रही थी, लोग बता रहे थे, एक ये टेंट लगा हुआ है नीरज, बता दो, हम झूठ नहीं बोलते हैं। कल यहाँ स्पीच दे रही थी जोर जोर से, और चार सवालों के जवाब देने में उनकी तबीयत खराब हो गई है। वाह मैडम वाह, गजब ही हैं आप। देखते हैं सर, कभी आएंगे, कल स्कूल आया तो कल स्कूल में आकर हल्ला करेंगे, कल तो प्रिंसिपल मैडम यही होगी ना। देखते हैं सर। जीरापुर के लोग शेयर कीजिएगा वीडियो को, उन बच्चों के भविष्य के लिए शेयर कीजिएगा। वो 20 बच्चे जो है ना, वो आपके बच्चे भी हो सकते थे, अपना बच्चा समझ करके शेयर कीजिएगा। और इस स्कूल को जो मान्यता मिली है ना सीबीएसई की, वो रद्द होना चाहिए। हम एक नहीं, दो नहीं, दस नहीं, बीस नहीं, पचास स्टोरियाँ खिलाफ बनाएंगे इस स्कूल के, और जानने की कोशिश करेंगे यहाँ के स्कूल प्रबंधन से कि जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं आप लोग। बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत चिल्ला लिए। देखते हैं कितने नेता आते हैं यहाँ पर। यहाँ पे जो नेता आएगा ना सर, हम हमें दलाली क्यों ना बोल दे उस नेता का, लेकिन उस नेता की बड़ाई करेंगे हम हमारे कैमरे पर। थोड़ा सर सोचिए सर, कितना खिलवाड़ चल रहा है शिक्षा के नाम पर। और शिक्षा का अभी एक, एक शो भी चलाऊंगा मैं ज़िले में, आज से कसम खा रहा हूँ, सरकारी स्कूल की हालत दिखाऊंगा मैं ज़िले की कि क्या हालत है, कैसे टीचर है, कितना नॉलेज है उनमें। हो गया सर, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। शेयर कीजिएगा, दबा के शेयर कीजिएगा, अपना बच्चा समझ कर शेयर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद सर। स्कूल प्रबंधन नहीं मिला है हमें, लेकिन एक बात ज़रूर कह के जा रहे हैं विजय कॉन्वेंट के स्कूल प्रबंधन से और यहाँ के जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनके पेरेंट्स से कि मत पढ़ाइए सर, भविष्य बर्बाद हो जाएगा, मत ही पढ़ाइए, सरकारी में भेज दीजिए। सरकारी टीचर झूठ तो नहीं बोलता, कम से कम वहाँ भेज दीजिए, यहाँ मत पढ़ाइए, भविष्य बर्बाद है। टीचर झूठे हैं यहाँ के, प्रिंसिपल जवाब नहीं दे पा रही, तो बच्चों का क्या भविष्य बनाएंगे। हम बिल्कुल सख्त खिलाफ है इस स्कूल के। बहुत 20 बच्चों के भविष्य, 20 बच्चे सर, 20 परिवार, उनका परिवार यहाँ पर खड़ा है। शर्म आनी चाहिए स्कूल प्रबंधन आपको। बंद कर दीजिए यार नीरज कैमरा, दिमाग खराब हो रहा है। शेयर कीजिएगा, मन हो तो, नहीं हो तो कोई दिक्कत नहीं है सर। कल से आपके बच्चे के पर आएगी तब आप जानेंगे कि क्या है, इसका दर्द क्या है। बहुत बहुत धन्यवाद सर।